राम राम जी, कैसे हैं आप सब? चलिए देखिए, मैं आज आपको कहाँ पर ले आई हूँ। देखिए, कितने सुंदर सुंदर फूल हैं। ये आज मैं आपको अपने छोटा सा जो मैंने kitchengarden बनाया है उसकी सैर कराती हूँ आज आपको। ये हमारे कद्दू जी महाराज जो भी रेस्ट पर हैं, एक दो दिन बाद ये kitchen में पहुँच जाएँगे। चलिए आप रेस्ट कीजिए। ये देखिए, एक छोटू सा कद्दू है, आपको दिखाई दिया? बिल्कुल छोटा सा ही है वो भी। हाँ जी, चलिए ये मूली लाल वाली, ये देखिए, ये सलाद में बड़ी अच्छी लगती है, देखने में भी सुंदर लगती है और खाने में भी अच्छी लगती है। और ये देखिए सफ़ेद वाली, ये इसको राख लगी हुई है क्योंकि मैंने अभी इसमें एक दो दिन पहले राख का खाद दिया था। ये देखिए पालक, ये मैंने दो क्यारियों में पालक लगाया हुआ है, एक ये है और एक ये वाला। अभी मैं आपको पालक पनीर बनाकर खिलाऊंगी अब की बार। और ये छोटी सी तोरी, एक बिल्कुल छोटी सी नन्ही सी तोरी दिखाई दी आपको। ये टमाटर, और ये हमारी बड़ी तोरी है, लेकिन ये कैमरे में अच्छे से कट नहीं दिखाई दे रही। ये देखिए भिंडी, क्या शाइनिंग है भिंडी की, क्योंकि इनमें मैं देसी खाद डालती हूँ, कोई केमिकल नहीं, कोई वैसा दूसरा खाद नहीं है यूरिया वगैरह का। ये बीन्स की बेल, ये अभी छत पे चढ़ गई है। ये देखिए शाइनिंग देखिए भिंडी की आप, ये छोटू से घिया। <laughs> ये देखिए एक छोटा सा बच्चा। और ये आलू वाली प्याज बोलते हैं हम इनको, आप क्या बोलते हैं मुझे बताना। ये आप कुछ भी बनाए उसका स्वाद डबल कर देते हैं। आप नमकीन चावल बनाएं या फिर किसी भी उसमें डाल लें तो बड़े अच्छे लगते हैं। ये देखिए एक बड़ी हो गई तोरी, ये फूल कितने सुंदर है। ये मैंने करवा चौथ पे जो मटके लाई थी उसमें लगा हुआ है। ये सुख शांति का पेड़ है। ये देखिए <laughs> इनमें से मैं बहुत पेड़ों के नाम नहीं जानती हूँ। ये देखिए ये बेल भी है, मूली भी है, सब एक साथ फैला हुआ है। ये बेल तो हमारी ऊपर छत पे चढ़ी हुई है। ये करेले, ये देखिए, बड़ी खुशी होती है जब अपने kitchengarden से हम तोड़ कर ले जा करके kitchen में बनाते हैं तो बहुत अच्छा लगता है।
और हरा भरा देखकर वैसे भी अच्छा लगता है और टाइम भी अच्छे से पास होता है अपने kitchen garden में। और शुद्ध सब्ज़ी खाने को मिलती है हम लोगों को। तो इसलिए थोड़ा थोड़ा सा kitchen garden सबको लगाना चाहिए। अगर किसी के पास जगह नहीं है तो गमले में लगा सकते हैं। ये सब आलू वाले प्याज सब हुए तो गमले में भी लग जाते हैं अच्छे से। नहीं तो एक कट्टा ले उसमें मिट्टी भर करके लगाए। ये देखिए छोटू सी हमारी तोरी। और ये मधुमक्खी बैठी। अभी मैंने इसको हिलाया तो ये उड़ गई। ये धनिया लगाया हुआ है थोड़ा सा एक टब में। ये ये शमी का पेड़ है और ये भी है। ये बीन्स की पेड़ जो ऊपर छत पे फैल गई थी, वो ऊपर दिखा रही हूँ मैं आपको ये। ये देखिए कहाँ तक फैली हुई है और उसके साथ तोरी की भी। ये तोरी का फूल देखिए आप कितना सुंदर लग रहा है। फूल कोई भी हो, सभी बहुत सुंदर लगते हैं। Thank.